चैनल में आपका स्वागत है Most Popular Dog Breed की सीरीज में आज हम बात करेंगे Great Dane के बारे में तो Great Dane के बारे में जानने के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को Great Dane को अरिजिन जर्मनी से है Great Dane Mastiff Type Dogs होते हैं इन्हें 400 साल पहले जर्मन्स ने ब्रीड किया था इन्हें अपने ओनर को प्रोटेक्ट करने के लिए और उनके लिए वाइल्ड बोर का शिकार करने के लिए ब्रेड किया गया था आज जो हम Great Dane देखते हैं वो 19th Century के दोरां डेवलप हुए थे 1880 में जर्मन्स ने Great Dane का नाम बैन कर दिया उसकी जगा उन्होंने उसका नाम डियूसेच डॉगी रखा जिसका मतलब है German Mastiff लेकिन फिर भी उसे English Speaking Countries में Great Dane के नाम से ही जाना जाता था Great Dane को Gentle Giants भी बोला जाता है क्योंकि ये बहुती प्लेफुल और बहुती शांत डॉग होते हैं ये डॉग बच्चों के साथ भी असानी से रह सकते हैं ये डॉग दूसरे अनिमल्स और दूसरे डॉग्स के साथ भी असानी से रह सकते हैं अगर बच्पन से ही इन्हें उनके साथ सोशलाइस किया जाए ये डॉग बहुत इजिली ट्रेंड हो जाते हैं लेकिन कुछ ग्रेट डेंस ऐसे होते हैं जो हमेशा खेलने के मूड में रहते हैं और इजिली ट्रेंड नहीं होते अगर आप कोई ग्रेट डेंड को अडॉप्ट कर रहे हैं तो आप इस बात का ध्यान रखे कि इन्हें बहुत ज़्यादा भूग लगती है और जब इन्हें खाना नहीं मिलता ये बहुत परिशान हो जाते हैं